नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल में। तो हमने स्टार्ट किया है Economics का चैप्टर नंबर सिक्स यानी कि Population in india, और इसके ना दो लेक्चर्स हमारे ऑलरेडी कंप्लीट हो चुके हैं। आज का ये जो लेक्चर है दोस्तों, ये होने वाला है हमारा लेक्चर नंबर 3, ठीक है। और इस लेक्चर नंबर 3 में हम लोग क्या स्टडी करेंगे, तो यहाँ पे हम पढ़ेंगे दोस्तों Population explosion के बारे में। तो अब ये Population explosion क्या होता है, आइए जरा हम समझते हैं। तो ये रहा दोस्तों आज का हमारा टॉपिक Population explosion in india, ठीक है। तो Population explosion क्या होता है, आइए जरा इस फिगर के माध्यम से समझते हैं। तो देखो दोस्तों, आप इस कार को देखिएगा, मतलब ये गाड़ी को देखो, यहाँ पे गाड़ी कितनी है, एक गाड़ी, और इसमें बैठने वाले लोग कितने हैं भाई, छह लोग हैं। आप काउंट कर सकते हो, छह लोग हैं, ठीक है। यहाँ पे देखो ये कब की बात है, तो ये बात है हमारा 1961 की, ठीक है। फिर धीरे धीरे करके समय बीता और आ गया 2011, और 2011 में सिचुएशन कैसी है, देखो गाड़ी तो एक ही है, पहले भी एक ही गाड़ी था, अभी भी एक ही गाड़ी है, लेकिन सुनो ना, यहाँ पे बैठने वाले लोग कितने हैं, बहुत ज़्यादा यहाँ पे बढ़ चुके हैं। पहले क्या था, बस छः ही लोग बैठने वाले थे, लेकिन अब यहाँ पे देखो लोगों की जो संख्या है वो बढ़ चुकी है। तो यहाँ पे होगा क्या, बताइए क्या होगा। देखो पहले जब ये छह लोग थे, यानी जब इनकी संख्या कम थी, तो ये आराम से इस गाड़ी में सवारी कर पा रहे थे, एकदम अच्छे से सीट पे बैठ के जा रहे थे। लेकिन जब पॉपुलेशन बढ़ा, देखो यहाँ पे लोग बढ़ गए हैं, तो क्या हो रहा है, देखो ना, कोई आगे बैठा है, कोई इसके छत पे जाकर के बैठ गया है, कोई इधर लटका हुआ है, ठीक है। यानी कि इन लोगों को परेशानियों का सामना करना पड़ेगा। पहले जब संख्या कम थी तो आराम से जा रहे थे, कोई प्रॉब्लम वाली बात ही नहीं थी, लेकिन अब देखो प्रॉब्लम वाली बात आ चुकी है। देखो जो हमारे रिसोर्सेज हैं वो तो नहीं बढ़ रहे, पहले भी गाड़ी एक ही थी, अभी भी एक ही है, लेकिन जो जनसंख्या है यानी कि जो पॉपुलेशन है वो बढ़ते जा रही है। तो ये जो सिचुएशन होता है ना दोस्तों, इसी को हम क्या कहते हैं, Population explosion। यानी जो आपका इकोनॉमिक कंडीशन है वो तो नहीं बढ़ रहा, लेकिन जो पॉपुलेशन है, जनसंख्या है, वो लगातार बढ़ते जा रही है। तो यही सिचुएशन कहलाती है दोस्तों Population explosion, ठीक है। तो चलो आज जरा समझते हैं कि आपके टेक्स्ट बुक में Population explosion के बारे में क्या बताया जा रहा है। आइए मैं आपको यहाँ पे पढ़ करके समझाती हूँ। तो देखिए दोस्तों, इसमें कहा जा रहा है कि Population explosion क्या है। तो Population explosion एक ऐसा सिचुएशन है जहां पर हम क्या देखते हैं कि जो ग्रोथ ऑफ पॉपुलेशन है ना बच्चे, ये ज्यादा तेजी से होता है as compare to the development of the economy. यानी जो इकोनॉमी का डेवलपमेंट है भैया वो तो धीरे धीरे हो रहा है, लेकिन जो पॉपुलेशन है वो तेजी से बढ़ रहा है। तो ये वाली जो सिचुएशन है इसी को हम किस नाम से जानते हैं, तो Population explosion के नाम से जानते हैं, ठीक है। अब देखो दोस्तों, india में Population explosion का जो कारण है वो क्या हो सकता है, सोच करके बताइए। तो वो कारण है दोस्तों हाई बर्थ रेट और लो डेथ रेट, यानी कि जन्म लेने वाले लोग तो ज्यादा हैं और मरने वाले लोग क्या है दोस्तों, कम हैं। यानी जन्म तेजी से हो रहा है और मृत्यु धीरे-धीरे करके हो रही है। तो इसीलिए हमें india में Population explosion देखने के लिए मिलता है, ठीक है।
चलो अब मैं आपको यहाँ पर बताती हूँ causes of high birth rate, यानी हाई बर्थ रेट का भैया कारण क्या है। अभी हमने देखा ना कि हाई बर्थ रेट और ये लो डेथ रेट, यही कारण है इंडिया में Population explosion के। तो बताओ जरा हाई बर्थ रेट के कारण क्या है, क्या कॉजेज हैं। आओ मैं आपको बताती हूँ एक एक करके। यहाँ पे कुछ पॉइंट्स दिए गए हैं जिनको हम समझेंगे। तो सबसे पहला पॉइंट यहाँ पे आ गया दोस्तों इलिटरेसी। इलिटरेसी का मतलब आप सभी को पता है, पढ़ा लिखा न होना, ठीक है। जैसे जो औरतें होती है अगर वो पढ़ी लिखी नहीं होती है तो आप देखिएगा उनके जो बच्चे हैं ना वो काफी मतलब ज्यादा होते हैं, ठीक है, कंपेरेटिवली वो, अ, औरत जो पढ़ी लिखी होती है, क्योंकि जो पढ़ा लिखा है उसको पता है कि फैमिली प्लानिंग किस प्रकार से हमें करनी चाहिए, क्योंकि अगर बच्चे हैं तो उनको अच्छे से पढ़ाना भी है, उनको आगे चल करके अच्छा इंसान भी बनाना है, उनको प्रॉपरली डाइट भी देना है, यानी अच्छे से मतलब उनको हेल्दी भी रखना है, ठीक है। तो वो उस, उस हिसाब से क्या करते हैं, अपने बच्चों को पालते हैं, ठीक है। और जबकि ये जो, अ, मतलब इलिटरेट विमेन होती है, यानी कि जो, अ, पढ़ी लिखी नहीं होती हैं औरतें, उनके बच्चे ज़्यादा होते हैं, ठीक है, ऐसा हम देखते हैं। तो इलिटरेसी यहाँ पे, अ, एक मेन कारण हो सकता है किसका, हाई बर्थ रेट का, ठीक है। तो आप देखते हैं इसमें क्या लिखा हुआ है कि the percentage of illiterates in the country is reasonably high, यानी कि हमारे कंट्री में जो परसेंटेज है इलिटरेसी का वो काफी ज्यादा है, ठीक है। The attitude of illiterate people towards marriage and child birth, birth has remained rigid, यानी कि जो एटीट्यूड है, अ, इलिटरेट पीपल का, यानी जो लोग पढ़े लिखे नहीं है, ठीक है, तो उनका मानना क्या होता है कि बच्चे बड़े हुए, चलो अब इनकी शादी वगैरह कर देते हैं, ठीक है। मतलब वो अभी भी उनके दिमाग में वही घुसा हुआ है कि जब बच्चे बड़े हो जाएँगे तो भाई शादी कर देनी है, ठीक है, बाकी पढ़ाने लिखाने से कोई मतलब नहीं है, उनको अच्छा आगे चल करके क्या करना है ये सारी चीज़ें कुछ नहीं, बस आप शादी कर दो जब बड़ा हो गया है तो, ठीक है। तो ये बात हो जाती है, आप शादी करेंगे फिर बच्चे भी हो जाएँगे, तो इसके कारण बर्थ रेट क्या होता है, बढ़ते जाता है, और डेथ रेट जो है वो कम तो है ही, वो तो हमने ऊपर देखा ही, ठीक है। So low level of literacy among females is also responsible for a high birth rate. जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बता दिया था कि फीमेल्स में अगर क्या होगा, देखिए लो लेवल ऑफ लिटरेसी मतलब अगर वो अनपढ़ होते हैं तो फिर वहाँ पे ये रिस-, मतलब ये चीज़, ये जो है ना low level of literacy among females, यानी फीमेल्स के, अ, फीमेल्स में जो लो लेवल ऑफ लिटरेसी है ना दोस्तों, ये एक मतलब ये एक फैक्टर हो सकता है जिसके कारण जो बर्थ रेट है वो हमें ज़्यादा देखने के लिए मिलता है, ठीक है। तो ये पॉइंट आई होप सो आपको समझ में आ गया होगा इलिटरेसी के बारे में, ठीक है। चलो अब हम देखेंगे दोस्तों यहाँ पे second point which is universalisation of marriage. देखो दोस्तों, जैसे कि अगर आप कहो ना, मतलब अभी तो आप खैर छोटे हो, ठीक है, अगर आप ये कह दो कि हमें तो शादी नहीं करनी, ठीक है, हमें शादी नहीं करनी, तो फिर सब लोग यही पूछते क्यों नहीं करनी, किस लिए नहीं करनी, यानी शादी तो करनी ही है। मतलब ये आप समझ लो कि रिलीजियस या फिर हम कह सकते हैं सोशल, आप समझ लो कि ये आपकी ड्यूटी है कि आपको क्या करना है, शादी करना ही है, ठीक है। तो ये भी एक कारण हो सकता है, राइट। सो इन, In India marriage is considered as both religious and social obligation. समझ में आ रहा है? मतलब भैया ये आपकी ड्यूटी है, आपको शादी करनी मतलब करनी ही है, ठीक है। Even with the spread of education, the attitude of people towards marriage remains unchanged at a at large. मतलब क्या हुआ इसका? मतलब जो पढ़े लिखे लोग भी है ना, वो भी शादी के ऊपर काफी ज्यादा जोर देते हैं, ठीक है। तो ये भी एक कारण हो सकता है ना बर्थ रेट के हाई होने का, क्योंकि शादी करेंगे फिर बच्चे भी होंगे, राइट। तो ये हो गया second point. I hope so आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट है यहाँ पे age of marriage. Yes everyone, जैसे कि हमारे कंट्री में अभी जो मैरिज का एज है पहले इतना हुआ करता था, अब तो खैर सरकार ने इसको और बढ़ा दिया है, ठीक है। तो अभी जो हमारे टेक्स्ट बुक में दिया गया हम इसी को पढ़ेंगे। In India the legal age of marriage is relatively lower compare to other countries, यानी दूसरे कंट्री से हम कंपेयर करेंगे तो हमारे इंडिया में जो लीगल एज ऑफ मैरिज है ना दोस्तों, वो क्या है, वो लो मतलब लोअर है as compare to other countries, ठीक है। It is 18 years for females. देखो पहले की मैं बात बता रही हूँ, अभी तो खैर चेंज हो चुका है, राइट। तो अभी जो हमारे टेक्स्ट बुक में दिया गया है हम उस हिसाब से ही पढ़ रहे हैं। तो फीमेल्स में कितना है, शादी का एज 18 साल है and 21 years for males, यानी मेल्स में कितना है 21 ईयर्स, ठीक है। तो अब इतनी जल्दी शादी करेंगे तो फिर बच्चे भी होंगे और बच्चे होंगे तो फिर से बर्थ रेट बढ़ेगा, वही बात हो जाती है। So low age of marriage has also resulted in a high birth rate, ठीक है दोस्तों। तो आई होप सो आपको ये पॉइंट भी समझ में आ गया होगा। अब देखो बच्चों यहाँ पे हमारा एक और पॉइंट आ जाता है, फोर्थ पॉइंट, जो हम देखते ही है अक्सर, हम आ, मतलब अपने आसपास देखते ही हैं। जैसे मान लीजिए कि किसी को आ, लड़की हुई, ठीक है, जैसे उनको चाहत होती है कि हमारे तो बेटा हो जाए, ठीक है, तो इस चक्कर में उनकी बहुत सारी, अगर देखोगे तो 3 4 5 ऐसे करके बेटियां हो जाती है, यानी कि जब तक बेटा नहीं हो जाता तब तक वो फिर जो बेटियां हैं वो लाते ही रहते हैं, राइट। तो ये भी तो एक कारण है कि प्रेफरेंस फॉर मेल चाइल्ड, यानी मेल चाइल्ड को ज़्यादा प्रेफरेंस देते हैं कि अब हमें क्या होना चाहिए, बेटा होना चाहिए, लेकिन बेटे के चक्कर में कितने सारे जो बेटियां हैं वो हो जाती हैं। So many Indian parents are opting to continue having children until they have a son और डिजायर्ड नंबर्स ऑफ सन, यानी Uh, मतलब इंडिया में अगर देखा जाए तो बहुत सारे पेरेंट्स ऐसे हैं जो कंटिन्यूअसली बच्चे लाते रहते हैं जब तक उनको बेटा ना हो जाए, मतलब जितना भी वो बेटा चाहते हैं, जैसे एक बेटा चाहते हैं या फिर दो बेटा चाहते हैं, राइट, उतना ना हो जाए जब तक वो लाते रहते हैं, ठीक है। So this is known as son बेटा प्रेफरेंस, यानी बेटे को ज़्यादा इंपॉर्टेंस देते हैं, राइट। तो ये भी तो एक कारण है भाई, बेटे के चक्कर में इतनी सारी बेटियां हो गई। जैसे मैंने मैंने ना मेरे गाँव में ही देखा था, मतलब आपको बताती हूँ कि आ, हमारे हमारे गांव में ही थे, तो उनके कितनी बेटियां थी अगर देखूं मैं तो लगभग ना छः छः नहीं पाँच की छः बेटियां थी, और उसके बाद लास्ट में उनको बेटा हुआ था, ठीक है। लास्ट वाला सबसे छोटा क्या था, उनका बेटा था। तो देखो बेटे के चक्कर में इन्होंने कितनी सारी बेटियों को ला दिया, राइट। चलो आगे चलते हैं।
फिर यहाँ पे है दोस्तों जॉइंट फैमिली सिस्टम। अब देखो हमारे यहाँ पे क्या होता है, जनरली अगर देखा जाए तो जॉइंट फैमिली सिस्टम होता है। अब अगर जॉइंट फैमिली सिस्टम है तो इसमें जो खर्चा है ना इसका ज़्यादा टेंशन नहीं होता है, क्योंकि वो बाहर सबके ऊपर आता है, ठीक है। तो जब सबके ऊपर आ रहा है तो इसमें कुछ फैमिली प्लानिंग की ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि सबको पता है कि अगर हम नहीं कर पाएंगे तो हमारे बेटे का कोई और कर देगा। मतलब हम अगर हम अपने बेटे को नहीं पढ़ा सकते तो उनके जो भाई है, क्योंकि जॉइंट फैमिली सिस्टम में ऐसे ही होता है कि सब लोग मिल करके घर का खर्च उठाते हैं, ठीक है। तो ये बात हो जाती है। So there is no individual financial responsibility in a joint family. देखा, जॉइंट फैमिली में इंडिविजुअल फाइनेंशियल रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं होती है, सब एक साथ मिलजुल करके क्या करते हैं, घर का खर्च उठाते हैं। तो इजी, मतलब इजी हो जाता है ना, अगर सब लोग मिलकर के घर का खर्च उठाएंगे तो आसानी होगी, right. Hence existence of joint family is also responsible for high high birth rate in india, ठीक है। बात समझ में आ गई। तो ये है जॉइंट फैमिली सिस्टम। नेक्स्ट है यहाँ पे डिपेंडेंस ऑन एग्रीकल्चर। जैसे कि अगर देखा जाए तो Indian agriculture is driven by man power, यानी कि जो इंडियन एग्रीकल्चर है ना दोस्तों, वो किसके द्वारा चलाया जाता है, मैन पावर के द्वारा। यानी खेतों में लोग जाते हैं, काम करते हैं, तब जाके फसल उगती है, बराबर। So in india there is over dependence on agriculture. जी हाँ, एग्रीकल्चर के ऊपर क्या है दोस्तों, हम डिपेंडेंट है, बराबर। तो देखिएगा, more number of children in the family implies more labour force available for field work. यानी क्या लगता है लोगों को, जैसे मान लीजिए किसान वगैरह है तो उनको तो उनको लगता है कि अगर हमारे ज़्यादा बच्चे होंगे तो वो जाकर के खेतों में काम कर पाएंगे, यानी ज़्यादा मैन पावर हमें मिलेगा जिससे हम काम कर पाएंगे और जो अपना इनकम है उसको जनरेट कर पाएंगे, ठीक है। तो ये भी एक कारण है भाई डिपेंडेंस ऑन एग्रीकल्चर, ठीक है। नेक्स्ट है यहाँ पे दोस्तों वाइड स्प्रेड पॉवर्टी। अब ये पॉवर्टी कैसे कारण है भाई हाई बर्थ रेट का, बताना जरा। तो देखो ना यहाँ पे लिखा है कि poor people prefer large families because, क्यों क्यों जो गरीब लोग हैं वो बड़ी फैमिली करना चाहते हैं, वाई, बिकॉज समझिएगा, they feel that more children means greater economic support, यानी कि ज़्यादा बच्चे रहेंगे तो ज़्यादा इकोनॉमिक सपोर्ट होगा, है ना। मान लीजिए कि अगर हमारे, जैसे उनकी सोच होती है कि अगर हमारे पांच बेटा है तो पांचों लोग कमाएंगे तो हमें ज़्यादा इनकम होगी ना, अगर एक बेटा है तो वो एक ही कमाएगा, ठीक है। तो ऐसा यहाँ पे थिंकिंग होती है और इसकी वजह से भी हाई बर्थ रेट हमें देखने के लिए मिलता है इंडिया के अंदर, ठीक है। नेक्स्ट है यहाँ पे lack of awareness about family welfare services, यानी जो फैमिली वेलफेयर सर्विसेज है ना दोस्तों, इसके बारे में लोगों को ज़्यादा अवेयरनेस नहीं होती है, जागरूकता नहीं होती है फैमिली प्लानिंग को लेकर के, एंड ये भी एक मेन कारण हो सकता है फॉर हाई बर्थ रेट, ठीक है। So most of the people are ignorant about the availability of various means and techniques of family family planning, यानी जो फैमिली प्लानिंग के वेरियस तरीके हैं और मतलब जो भी चीज़ें हैं उस उस मतलब उसके बारे में वो अवेयर ही नहीं होते हैं, ठीक है। सो इस कारण भी हाई बर्थ रेट जो है दोस्तों वो हमें देखने के लिए मिलता है, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ पॉइंट्स थे जिसमें हमने क्या देखे, causes of high birth rate, यानी हाई बर्थ रेट के इंडिया में क्या क्या कारण हो सकते हैं। सबसे पहले हमने क्या देखा दोस्तों, इलिटरेसी, अनपढ़ होना, ठीक है। एंड मेनली यहाँ पे फीमेल्स की बात की जा रही है, अगर फीमेल्स जो है वो पढ़ी लिखी नहीं होती हैं तो फिर वो आ, मतलब उनके ज़्यादा बच्चे होते हैं, ठीक है। फिर यहाँ पे सेकेंड है यूनिवर्सलाइजेशन ऑफ मैरिज, है ना। मैनर मैरिज तो भाई रिलीजियस और सोशल, ये क्या है, ये तो समझ लो आपकी ड्यूटी है, करना ही है, ठीक है। एज ऑफ मैरिज हो गया, प्रेफरेंस फॉर मेल चाइल्ड, है ना, मतलब लड़के के चक्कर में बहुत सारी लड़कियां हो गई। फिर joint family system, right, dependence on agriculture, and यहाँ पे हमने देखा था दोस्तों वाइड स्प्रेड पॉवर्टी, है ना। ज्यादा लोग होंगे तो ज्यादा इकोनॉमिक सपोर्ट होगा, कम लोग होंगे तो कम इकोनॉमिक सपोर्ट होगा, ठीक है। नेक्स्ट है यहाँ पे कि lack of awareness about family welfare services, ठीक है। चलो भाई अब हम आगे चलते हैं और यहाँ पे अब हम क्या देखेंगे दोस्तों, causes of low death rate, यानी जैसे हमने देखा था ना कि हमारे इंडिया में कौन सी सिचुएशन है, हाई बर्थ रेट है, तो हाई बर्थ रेट के हमने कारण देख लिए। और लो डेथ रेट, भैया इसके कारण क्या है कि क्यों धीरे धीरे करके डेथ हो रही है, तो इसके भी बहुत सारे कारण हैं जिसको हम यहाँ पे समझने वाले हैं। लेकिन उसको समझने के भी पहले you should know में कुछ बातें दी गई हैं, इंपॉर्टेंट बातें, जरा हम इनको देखते हैं। तो देखिएगा यहाँ पे कुछ टर्म्स दिए गए हैं। एक है दोस्तों अंडर पॉपुलेशन, दूसरा है over population, third one is optimum population. Now what is this, क्या है ये सब कुछ? तो देखिए अंडर पॉपुलेशन का मतलब क्या होता है दोस्तों कि जो आपके नेचुरल रिसोर्सेज है ना ये ज्यादा है as compare to population growth, natural resources exceed the population growth, यानी नेचुरल रिसोर्सेज ज्यादा है, पॉपुलेशन ग्रोथ क्या है दोस्तों, कम है। तो ये वाली जो सिचुएशन है इसको हम क्या कहेंगे, अंडर पॉपुलेशन। ओवर पॉपुलेशन क्या होगा, इसी का जस्ट अपोजिट, पॉपुलेशन ग्रोथ जो है भाई वो ज्यादा है, मतलब वो तेजी से हो रहा है, और जो हमारे नेचुरल रिसोर्सेज हैं वो कम है, ठीक है, उनकी अवेलेबिलिटी क्या है बच्चे, कम है। और ऑप्टिमम पॉपुलेशन का मतलब क्या होता है कि दोनों समझ लो बैलेंस में है, ठीक है, there is a balance between population growth and availability of natural resources, यानी दोनों में समझ लीजिए कि समानता है, पॉपुलेशन क्या बोला मैंने, पॉपुलेशन ग्रोथ और नेचुरल रिसोर्सेज, ठीक है। तो यहाँ पे ये तीनों टर्म्स दिए गए थे, ध्यान रखिएगा, अगर एग्जाम में कभी पूछा गया तो आप जरूर बताना, अंडर पॉपुलेशन, ओवर पॉपुलेशन और ऑप्टिमम पॉपुलेशन, ठीक है। चलो भाई अब हम देखते हैं causes of low death rate. अब ये लो डेथ रेट का कारण क्या क्या है, तो पहला पॉइंट यहाँ पे बताया जा रहा है कि improvement in medical and health facilities. जी हाँ बिल्कुल, जो हमारे मेडिकल और आ, ये मेडिकल और हेल्थ फैसिलिटीज़ हैं इसमें इम्प्रूवमेंट तो हुआ ही है, है ना, और लगातार जो इम्प्रूवमेंट है, मतलब जो इम्प्रूवमेंट है वो होते भी जा रहा है। इसके कारण क्या होता है, अगर लोगों को कोई बीमारी होती है तो उसका वो इलाज करा लेते हैं और ठीक हो जाते हैं, जिसके कारण लो डेथ रेट हमें देखने के लिए मिलता है, ठीक है ना। So due to widespread increase in medical and health facilities, epidemics like plague, cholera, malaria, smallpox, tuberculosis etcetera have all almost been eradicated. यानी देखो पहले की अगर मैं आप लोगों को बत-, बात बताऊं, पहले देखो एक प्लेग बीमारी आई थी जिसके कारण लोग, बहुत सारे लोग मरे थे, क्योंकि उस टाइम पे कोई वैक्सीनेशन मतलब कोई इसकी दवाई नहीं थी, कुछ नहीं था, तो इसके कारण लोगों को जब ये बीमारी हुई तो वो लोग मर गए, ठीक है। लेकिन अब इन सभी का सॉल्यूशन आ चुका है, तो अगर किसी को कुछ बीमारी होती भी है, ट्यूबरक्लोसिस हो गया, देखो टीबी है ना, तो इसका भी इलाज है भाई, समझ में आ रहा है, मतलब कोई भी बीमारी हो अब तो उसका इलाज अवेलेबल है जिसके कारण लोग ठीक हो जाते हैं, राइट। तो ये एक कारण हो सकता है। नेक्स्ट है यहाँ पे देखिएगा decline in maternal mortality rate. अब ये मैटरनल मोर्टेलिटी रेट का मतलब क्या होता है? इसका मतलब ये होता है, देखो मैटरनल यानी आप समझ लो कि, अ, मैटरनल यानी हम कह सकते हैं माता, माता पता है ना, मदर, ठीक है। और मोर्टेलिटी रेट यानी जब बच्चे, मतलब <clears throat> देखो <clears throat> यहाँ पे क्या लिखा है, decline in matter, maternal mortality rate, यानी जब औरत बच्चे को जन्म देती है, राइट, तो उस टाइम पे अब जो उनकी मृत्यु है ना वो कम हो रही है। पहले ज़्यादा होती थी, at the time of birth, अ, जो महिलाएँ होती थी उनकी मृत्यु हो जाया करती थी पहले, क्योंकि उतनी मेडिकल फैसिलिटीज़ अवेलेबल नहीं थी, ज़्यादा जानकारी भी नहीं थी। लेकिन अब बहुत सारे एडवांस हेल्थ फैसिलिटीज़ आ चुकी हैं जिसके कारण ये जो, अ, मतलब ये जो रेट है ना दोस्तों, मैटरनल मोर्टेलिटी रेट, वो हमें कम, मतलब वो कम हो गया है, ठीक है। चलो देखते हैं <clears throat> इसका एक्सप्लेनेशन क्या कहा गया है कि over a period of time death rate of women dying during maternity has declined due to improvement in medical facility. Simple बात है भाई, है ना, वेरी सिंपल। इसका एक्सप्लेनेशन देखो सब कुछ यहाँ पे बता दिया गया है कि जो मैटरनिटी मतलब ये जो है, जैसे, अ, एट द टाइम ऑफ मान लीजिए वो चाइल्ड को, अ, चाइल्ड को क्या कर रही है, बर्थ दे रही है, ठीक है, तो उस टाइम पे क्या होता है, अभी एडवांस मेडिकल फैसिलिटीज आ चुकी हैं, राइट, तो वो लोग आसानी से क्या कर सकते हैं, अ, उनको, उनको प्रॉपरली ट्रीटमेंट दिया जाता है, जिसके कारण वो, अ, माँ और बच्चे दोनों स्वस्थ होते हैं, किसी की भी यहाँ पे मृत्यु नहीं होती है, ठीक है। चलो भाई आगे चलते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पे fall in infant mortality rate. Yes everyone, अब ये इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट क्या है? इन्फेंट मोर्टेलिटी, देखो इन्फेंट यानी क्या होता है, कोई छोटा सा बच्चा होता है ना, उसको हम क्या कहते हैं, इन्फेंट कहते हैं। और मोर्टेलिटी रेट का मतलब वही जो हमने ऊपर देखा था, यानी मरने वाला जो होता है, मतलब मृत्यु दर हम कह सकते हैं, ठीक है, शिशु, शिशु मृत्यु दर, हम इसको शुद्ध हिंदी में क्या कह सकते हैं दोस्तों, इन्फेंट यानी क्या, शिशु, यानी छोटा सा कोई भी बच्चा है वो, मोर्टेलिटी रेट यानी कि मृत्यु दर, ठीक है। तो अब इसमें भी गिरावट आ चुकी है। क्यों गिरावट आ गई है? अगेन वही रीजन है भाई, एडवांस मेडिकल फैसिलिटीज आ चुकी हैं। कोई भी बीमारी अगर छोटे बच्चे को भी होती है ना, तो उसका भी इलाज वो हॉस्पिटल में ही कर दिया जाता है, यानी जब बच्चा जन्म लेता है तभी उसका ट्रीटमेंट चालू हो जाता है और उसको ठीक कर देते हैं, ठीक है, यानी वो जी गया ना, मरा तो नहीं। तो वही बात है कि fall in infant mortality rate यानी जो शिशु मृत्यु दर है बच्चे, उसमें भी कमी आई है, ठीक है। So due to better medical facilities, there has been decline in Infant mortality rate from 146 per thousand in 1951। देखो 1951 में कितना था, तो 1000 बच्चों पे कितने बच्चे मर रहे थे भाई, 146, ठीक है। फिर क्या हुआ देखो 1000 पे 2002 की मैं बात कर रही हूँ, कितने, 64। अब देखो ये धीरे धीरे करके कैसे ये, आ, मतलब, आ, कम होते जा रहा है। देखो 2011 में इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट कितना था भाई, तो 47 पर थाउजेंड पर थाउजेंड, मतलब 47 पर थाउजेंड के ऊपर, यानी थाउजेंड में 47 ही मर रहे थे, ठीक है। So improvement in literacy among women also has, uh, women has also resulted in better care for infants and, uh, and as such there is a decline in infant mortality rate. देखो मेडिकल फैसिलिटीज तो एक कारण है ही जिसके कारण जो है वो इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट उसमें हमें गिरावट देखने के लिए मिली है। दूसरा कारण क्या हो सकता है कि अब जो हमारी मतलब औरतें हैं अगर वो पढ़ी लिखी होती हैं तो अपने बच्चे की देखभाल बहुत अच्छे से करती हैं, जिसके कारण उसको, उसको कुछ नुकसान नहीं होता है और वो प्रॉपरली अच्छे से सर्वाइव कर पाता है, ठीक है। चलो आगे चलते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पे दोस्तों इंक्रीज इन लिटरेसी। आप सोचिए कि अगर हम जैसे हम पढ़, पढ़ रहे हैं अच्छे से तो हमें पता है कि हमें किस प्रकार से अपना ध्यान रखना चाहिए, हमें खाने में कौन-कौन सी चीज़ें खानी चाहिए, किससे हमको प्रोटीन मिलता है, किससे हमको प्रॉपरली, अ, जो एनर्जी है वो सब कुछ मिल सकती है, ये सारी चीज़ें हमें पता है। तो उस हिसाब से हम क्या करते हैं बच्चे, फूड को कंज्यूम करते हैं और जो हमारा, अ, मतलब हमारा जो जीवन है वो ठीक प्रकार से चलता है, ठीक है। आप सोचिए अगर हम पढ़े लिखे नहीं होते तो हमें ये सारी चीज़ों की जानकारी नहीं होती, तो फिर, अ, क्या होता, वहाँ पर, अ, वहाँ पर हम देखते कि जो डेथ रेट है वो ज़्यादा देखने के लिए मिलता है ना। So better education will help the people to take care of their life. जैसे कि मैंने आपको बताया अगर हमें अच्छी एजुकेशन मिली है, प्रॉपरली हमने सारी चीज़ें पढ़ी हुई है, तो हम अपने लाइफ को, हम अपने जीवन को अच्छे से रख पाएंगे, ठीक है। And needs of their children in a better way, और बच्चों को भी तो हमें देखभाल करना है, right. So education has also help the people to come out of their blind faith, beliefs and ignorance. Okay, next है यहाँ पे यूज ऑफ न्यूट्रियस फूड, ठीक है। अब ये क्या है भाई, देखो एजुकेशन की वजह से हमें पता है कि हमारे लिए कौन सा फूड अच्छा है, कौन सा फूड खराब है, क्या हमें कंज्यूम करना चाहिए, क्या हमें कंज्यूम नहीं करना चाहिए, राइट। तो हम वो सारे फूड को कंज्यूम करते हैं, है ना, अपने बच्चों को भी वही सारी चीज़ें खिलाते हैं, तो बताओ ना डेथ रेट तो यहाँ पे लो होगा ही, ठीक है। So education has created awareness about health and nutrition, ठीक है। Percentage of children and women dying due to malnutrition, malnutrition and ill health was quite high. यानी पहले जो अगर देखा जाए तो पहले जो बच्चे थे वो कुपोषण का शिकार हो जाया करते थे, यानी कि माल न्यूट्रिशन। इसका मतलब क्या होता है, प्रॉपरली अगर उनको न्यूट्रिशन नहीं मिला जिसके कारण वो कमजोर हो जाते थे, ठीक है, बीमार हो जाते थे। लेकिन अब ऐसे कुछ सिचुएशन नहीं है क्योंकि सबको पता है कि हमें क्या-क्या कंज्यूम करना चाहिए, ओके, ठीक है ना। So these deaths are now brought Uh, these deaths are now brought under control by providing nutritious diet. मतलब अगर देखो पहले क्या था, पहले ये हाई था, लेकिन अब ये कंट्रोल में आ चुका है। क्यों? क्योंकि न्यूट्रियस डाइट के थ्रू, मतलब हम अपने डाइट में अच्छा जो भी पोषण वाली चीज़ें हैं उनको ग्रहण करते हैं, तो बताइए क्या हम बीमार पड़ेंगे? क्या क्या कोई बच्चा माल न्यूट्रिशन यानी कुपोषण का शिकार होगा? नहीं होगा, है ना। तो वही बातें हो जाती है। जैसे यहाँ पे एग्जाम्पल दिया गया है mid day meal programme in schools, यानी स्कूल्स में ये प्रोग्राम एक चलाया गया है, ठीक है, चलाया गया था मिड डे मील, यानी बच्चों को खाना दिया जाता था स्कूल्स में, ठीक है। चलो नेक्स्ट है दोस्तों यहाँ पे डिजास्टर मैनेजमेंट। यस एवरीवन, तो देखिएगा यहाँ पे एक है authority, the national disaster management authority, ठीक है। ये कब कॉन्स्टिट्यूट यानी कि कब बनाई गई थी दोस्तों? इन 2005, बराबर। और ये किस में हेल्प करती है? तो देखिएगा अगर कोई मान लीजिए डिजास्टर आता है तो उस टाइम पे लोगों को ये राहत पहुंचाने का काम करती है। जैसे जो लोग मान लीजिए बाढ़ जैसी सिचुएशन आ गई या फिर अर्थक्वेक आ गया, भूकंप, ये सब कुछ आ गया, तो उस टाइम पे लोगों को निकालने, मतलब लोगों को जैसे मान लीजिए बाढ़ आ गया, ठीक है, हम एग्जांपल लेते हैं, बाढ़ आ गया, अब लोग जो हैं वो अपने अपने घरों में फंसे हुए हैं, बाहर निकले तो जाए भी तो जाए कहाँ, ठीक है। तो अब ऐसे सिचुएशन में उनकी देखभाल मान लीजिए करनी है, ठीक है, उनको राहत पहुंचाने का काम कौन सी कमेटी करेगी? ये वाले management authority, national disaster management authority, ठीक है। इसके कारण भी तो क्या होगा, लोगों को वहीं पे मान लीजिए सारी फैसिलिटीज मिल जाएंगी तो वो लोग मरेंगे क्या? नहीं, वो लोग तो फिर जिएंगे ही, ठीक है। तो वही बात हो जाती है। तो ये भी एक कारण है डिजास्टर मैनेजमेंट का। अब हम देखो, पहले हम डिजास्टर को ठीक से मैनेज नहीं कर पा रहे थे, अब हम मैनेज कर ले रहे हैं। अगर कोई मान लीजिए कोई डिजास्टर आने वाला भी होता है तो पहले से ही जानकारी मिल जाती है, लोगों को पहले ही अलर्ट किया जा, कर दिया जाता है कि यहाँ पर आ, कोई मान लीजिए कोई फ्लड आने वाला है, कोई आंधी तूफान आने वाला है, पहले ही हम अलर्ट कर देते हैं, तो लोग क्या करते हैं, वहां से सुरक्षित स्थान पे चले जाते हैं, ठीक है। चलो आगे देखते हैं दोस्तों अदर फैक्टर्स, और भी अदर फैक्टर्स है जो रिस्पॉन्सिबल है फॉर लो डेथ रेट, ठीक है। कौन से? एजुकेशन। एजुकेशन तो खैर मैंने आपको पढ़ाई दिया। सोशल रिफॉर्म, सोशल रिफॉर्म्स का मतलब क्या होता है, समाज में कुछ चेंजेस आते हैं ना तो उसको हम कहते हैं सोशल रिफॉर्म्स, ठीक है। सोशल रिफॉर्म्स में क्या आ सकता है मैं आपको बताऊं, मतलब बहुत सारी चीजें आ सकती है जब समाज में कुछ परिवर्तन आ जाता है, राइट। नेक्स्ट है यहाँ पे रैपिड अर्बनाइजेशन, तेजी से जो अर्बनाइजेशन हो रहा है, improvement in standard of living, लोगों की जो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है उसमें इंप्रूवमेंट होना, publicity campaign are also responsible for creating awareness among the people, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे देखिएगा दोस्तों, बस इतने ही पॉइंट्स थे हमारे, किसके पॉइंट थे ये, लो डेथ रेट के, ठीक है। तो ये सारे रीजन है, आप लोग देख लो एक बार फिर से मैं आपको पढ़ के बताती हूँ। First one is improvement in medical and health facilities, next है decline in maternal mortality rate, ठीक है, समझ में आया ना। फिर यहाँ पे देखो इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट, इसका कारण क्या है, क्यों वो डिक्लाइन हो रहा है? पहला कारण एडवांस मेडिकल फैसिलिटीज, दूसरा कारण अरे भैया पढ़े लिखे हैं तो अपने बच्चे की देखभाल तो अच्छे से करेंगे ही। चौथा लिटरेसी क्या है, इंक्रीज इन लिटरेसी। नेक्स्ट है यहाँ पे use of nutritious food, disaster management और अदर फैक्टर्स, ठीक है। चलो अब देखो ये बात आपको पता होनी चाहिए, क्या पता होनी चाहिए अभी बताओ, तो ये बात पता होनी चाहिए, यू शुड नो, आपको पता होना चाहिए क्या। Effects of population explosion, population explosion के इफेक्ट्स क्या क्या हैं, प्रभाव क्या पड़ेंगे भाई देख लो। इंक्रीज प्रेशर ऑन लैंड, जी हाँ बिल्कुल, जैसे हमने ऊपर देखा था गाड़ी एक, पहले छह लोग, अब अभी भी गाड़ी एक ही है, लेकिन बैठने वाले भैया कितने बढ़ चुके हैं, है ना, मतलब इसके दो गुना तिगुना बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो चुके हैं। तो क्या होगा, जैसे वो हमने गाड़ी देखा था, मान लीजिए लैंड ही है, ठीक है, पहले ये लैंड में रहने वाले कितने लोग थे, खाली बस छह लोग थे, लेकिन अब जनसंख्या जो है वो बढ़ चुकी है, तो इसके कारण क्या होगा, जो प्रेशर है लैंड के ऊपर वो बढ़ेगा, ठीक है। आ जाओ आगे देखते हैं दूसरा next point, increase pressure on agriculture, agriculture पे भी भैया प्रेशर पड़ेगा। Pressure on infrastructure and basic amenities, है ना, जो भी बेसिक फैसिलिटीज हैं, राइट, उसके ऊपर भी प्रेशर पड़ेगा। फिर यहाँ पे imbalance between demand for and supply, demand for and supply of food, है ना, डिमांड, लोग देखो लोग बढ़ेंगे तो ज़्यादा डिमांड करेंगे भाई, क्योंकि सबको खाना चाहिए, लेकिन उतना फूड सप्लाई अगर नहीं है तो प्रॉब्लम्स तो यहाँ पे आएगी ही। फिर इन्फ्लेशन, महंगाई जैसे सिचुएशन आएगी। आप सोचो ना, कोई एक चीज़ है, पहले मान लो एक कोई चीज़ है, इसको पहले खाने वाले कितने लोग थे, बस दो लोग थे, लेकिन चीज़ एक ही है, अब हो गए भाई, इसका समझ लो कि बीस लोग हैं, बीस लोग हो गए, यानी दस गुना ये बढ़ गया, तो बताओ कमी आएगी कि नहीं। पहले बस दो लोग थे तो आधा आधा बांट ले रहे थे, लेकिन वो बीस लोग हो चुके हैं, अब इसी में बांटो, ऐसे ऐसे करके बांटो, ठीक है। नेक्स्ट है एनवायरमेंटल प्रॉब्लम्स, जी हाँ, फिर सोशल प्रॉब्लम्स और लो नेशनल इनकम, और इसकी वजह से देखिएगा क्या हो जाएगा, हमारा जो नेशनल इनकम है ना दोस्तों वो भी लो हो जाएगा, ठीक है। तो ये सारे क्या हैं, ये सारे हमारे आ, क्या देखा हमने, ये सारे इफेक्ट्स हैं जो पॉपुलेशन एक्सप्लोजन के कारण हम देख सकते हैं, ठीक है। यस, तो हमने ये सारी चीज़ें पढ़ ली। तो आज का टॉपिक हमारा यही था पॉपुलेशन एक्सप्लोजन, जिसके बारे में हमने पूरा अच्छे से स्टडी किया, ठीक है। अब देखो दोस्तों क्या आने वाला है आगे, मैं आपको बताना चाहती हूँ। आगे आ जाएगा दोस्तों हमारा measure to check population explosion, यानी पॉपुलेशन एक्सप्लोजन जो है ना उसको हम मतलब किस किस प्रकार से कंट्रोल में ला सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ पॉइंट्स दिए गए हैं जिनको हम स्टडी करेंगे और उसके बाद क्या पढ़ेंगे, population as a human resource. जी हाँ, देखो अभी हम पॉपुलेशन बढ़ने के आ, मतलब पॉपुलेशन बढ़ रहा है तो उसके क्या क्या प्रभाव हो सकते हैं वो हमने देखे, ठीक है, नेगेटिव प्रभाव देखे। लेकिन एक बात बताऊँ, देखो कोई भी चीज़ है ना उसके दो पहलू होते हैं, एक तो अच्छी बात है, दूसरी बुरी बात है, ठीक है। तो बुरी बात यह है कि हमारे रिसोर्सेज के ऊपर प्रेशर पड़ेगा, लैंड के ऊपर, एग्रीकल्चर के ऊपर, लेकिन यही इसका दूसरा पहलू भी तो आप चेक करो कि ये जो पॉपुलेशन है ना दोस्तों, ये एक रिसोर्स का भी तो काम कर सकता है, क्योंकि आप सोचिए अगर लोग रहेंगे तभी तो काम होगा, तभी तो आपका जो जीडीपी ग्रोथ है वो बढ़ेगा। अगर लोग ही नहीं है तो कैसे कैसे काम करोगे, ठीक है। तो population as a human resource, इसके बारे में भी हमें स्टडी करना है इसमें कि जो पॉपुलेशन है अगर आपके यहाँ पे वर्किंग पॉपुलेशन ज़्यादा है तो फिर समझ लो कि आपके कंट्री का डेवलपमेंट तो होगा ही। बस यहाँ पे ज़रूरत क्या है कि लोगों को मतलब काम दीजिए, उनसे काम कराइए, क्योंकि जब वो लोग काम करेंगे, ऐसे खाली बैठे रहेंगे तो वो पॉपुलेशन का क्या ही फ़ायदा है ना। जब वो काम करेंगे तभी तो हमारी जीडीपी जो है उसमें ग्रोथ आएगी, राइट। यस, तो ये हमें पढ़ना है और बाकी जो मैंने आपको ऊपर बताया वो पढ़ना है। फिर उसके बाद आपका ये जो चैप्टर है ना दोस्तों, ये हो जाएगा कंप्लीट, ठीक है। तो चलो अभी आज के लिए बस इतना ही रहने देते हैं। बाकी ये जो दोनों पॉइंट्स हैं इनको हम पढ़ लेंगे हमारे नेक्स्ट वीडियो में, और उसके बाद आपका ये चैप्टर तो हो ही जाएगा पूरा, है ना। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा भाई हमको कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। और भी आपके Economics के चैप्टर्स कंप्लीटेड हैं तो आप प्लेलिस्ट में जाकर के सारे वीडियोस को देख सकते हो। और बस इतनी ही बातें थी, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye everyone.